हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं adhesive glue के बारे में, जिसको कि हम कौन सी जगह पर और कौन सी वस्तु में हम इसको अप्लाई कर सकते हैं उसके बारे में हम आपको यहाँ पर बताएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम आपको बताते हैं araldite के बारे में। ये जो होता है इसके अंदर दो ट्यूब रहती हैं, जिसमें एक हमारा रेजिन होता है और एक हमारा होता है हार्डनर। तो हार्डनर और रेजिन का अनुपात वन बाई वन के अनुपात में होता है। यहाँ पर आप जितनी ज़्यादा चाहें तो आप उसकी सख्ती बढ़ाने के लिए उसमें आप हार्डनर को थोड़ा सा ज़्यादा उसमें मिला सकते हैं। ऐसा करने से वो सूखने में थोड़ा कम टाइम भी लेगा और वो उसमें हार्डनेस भी ज़्यादा हो जाएगी। इसको हम कहाँ पर यूज करते हैं? इसको हमारा जैसे गाड़ी का हमारा फाइबर ग्लास वगैरह हो गया, टूट गया, तो उसमें हम इसको लगा सकते हैं। इससे हम फाइबर को किसी मेटल पर आप चिपका सकते हैं, या फिर जैसे कि आप इसमें को जो है कहीं ऐसी जगह पर लगा सकते हैं जहाँ पर हार्ड क्रैक हो, जैसे कि हमारी चेयर वगैरह हो गई फाइबर की, उसकी जगह पर आप इसको ले जा करके वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो अप्लाई करने से पहले आप उसको थोड़ा सरफेस को थोड़ा सा वहाँ पर रब कर लीजिए, खुदरा कर लीजिए। उसके बाद वहाँ पर जो है आप इसको वहाँ पर लगा दीजिए और वहाँ पर आपको इसको जो है सूखने के लिए आप इसको धूप में रख दीजिए। तो ये 12 से 24 घंटे लेता है सूखने में, लेकिन यह जब अब सूख जाएगा तो ये बिल्कुल उसमें जो है ये पूरी तरह से ये मिक्स हो जाएगा। और इसमें खास बात ये रहती है कि ये थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट रहेगा, लेकिन दोनों को मिला मिला लेने पर रेजिन और हार्डनर को ये थोड़ा सा येलो कलर का हो जाएगा, जिसको लगाने के बाद ये सूखने के बाद ये बिल्कुल उसमें जो है जो उसके पोर्स होंगे बिल्कुल फुल तरीके से भर जाएंगे। और इसमें एक चीज़ ये भी है कि इसमें श्रिंकेज नहीं आती। जैसे मान लीजिए आपने दो पार्ट्स को जोड़ा तो उसमें इसको लगाने के बाद जैसे कि हमारा अगर वो सरफेस हमारा जो हमारे उसमें पोर्स है अगर वो भर गए तो ये सूखने के बाद भी बिल्कुल सेम वैसे का वैसे ही रहेगा, उसमें खाली स्थान नहीं दिखेगा। तो ये बहुत अच्छी तरीके से वर्क करता है। बिल्कुल सेम इसी प्रकार का हमारा आता है बोन टाइट। तो यहाँ पर दूसरा नंबर ये आता है, तो इसके बारे में हम जान लेते हैं। तो यहाँ पर ये बोन टाइट है जिसमें लिखा है फास्ट एंड क्लियर। तो हमारा araldite और यहाँ पर बोन टाइट दोनों, एक हमारा नॉर्मल आता है, एक हमारा सुपर स्ट्रेंथ में आता है। तो जो हमारा नॉर्मल होता है वो सूखने में ज़्यादा ज़्यादा टाइम लेता है, और जो हमारा फास्ट एंड क्लियर या सुपर स्ट्रेंथ में आता है वो जो है हमारा कम समय लेता है, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार घंटे या फिर आधे घंटे। तो यहाँ पर जो है उसमें लिखा रहता है कितने टाइम से कितने टाइम तक ये वर्क करता है। तो यहाँ पर हम आ जाते हैं बोन टाइट में, तो ये बिल्कुल सेम उसी तरीके से रहता है। इसमें भी हमारा हार्डनर और रेजिन रहता है, जिसमें कि दोनों को मिक्स करने के बाद हम उसको अप्लाई करते हैं। तो इसको अप्लाई हम कई जगह पर करते हैं, जैसे कि हम इसको लकड़ी में भी यूज़ कर सकते हैं, मार्बल में भी यूज़ कर सकते हैं, प्लास्टिक में यूज़ कर सकते हैं और मेटल में भी यूज़ कर सकते हैं। उसके साथ हम इसको फाइबर में भी लगा सकते हैं। लेकिन यह केवल चिपकाने के लिए है, जैसे कि एक कंपोनेंट को हमें किसी दूसरे कंपोनेंट पे चिपकाना है तो केवल उसी प्रकार से हम इसको लगा सकते हैं। आप इसको वेल्डिंग नहीं कर सकते हैं, जैसे कि मैंने बताया आपको मेटल, तो मेटल से मेटल को आप जोड़ के उसको यूज नहीं कर सकते हैं, लेकिन मेटल से मेटल पर आप मेटल को चिपका सकते हैं।
तो ये भी बिल्कुल उसी तरीके से हमारा वर्क करता है, जो कि फास्ट एंड क्लियर होता है, जो कि इसको लगाने के बाद ये पाँच मिनट में ये सूखना स्टार्ट हो जाता है। ये पाँच मिनट में सेट होना स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद आधे घंटे में ये जो है पूरी तरीके से ये सूख के हार्ड हो जाता है, जिसको कि आप यूज करने लायक हो जाता है। तो अब हम आ जाते हैं इसके बाद हमारा एक तीसरा जो है, जिसको कि हम बोलते हैं fevitite सुपर स्ट्रॉन्ग। अब हम आते हैं fevitite सुपर स्ट्रॉन्ग की तरफ। तो इसमें क्या होता है कि इसमें भी हमारे दो ट्यूब होते हैं, जिसमें एक हमारा रेजिन होता है और एक हमारा हार्डनर होता है। और इसको पूरी तरह से ओके होने में चार घंटे लगते हैं। तो आपको मैंने बताया कि जो हमारा araldite होता है वो बारह घंटे लेता है, जो हमारा बॉन्ड टाइट होता है वो हमारा आधे घंटे तीस मिनट लेता है, और जो ये हमारा fevitite है ये हमारा चार घंटे लेता है। तो तीनों का कंपैरिजन यही है कि सबसे तेज जो सेट होता है वो होता है बॉन्ड टाइट, उसके बाद हमारा यहाँ पर आता है fevitite, उसके बाद फिर हमारा तीसरे नंबर पर जो आता है वो आता है araldite. तो इसको भी दोनों को सेम तरीके से मिक्स करके आप लगा सकते हैं और इसमें भी आप सेम वही चीज़ें आप चिपका सकते हैं, जैसे कि हमारा wood, marble, plastic, metal, fibre और भी बहुत सारी चीज़ों को आप इसमें बिल्कुल हार्ड तरीके से आप इसमें लगा सकते हैं। इसमें खास बात यह है कि ये वाटर रेजिस्टेंस भी होता है, ये हीट रेजिस्टेंस भी होता है, यानी कि ये पानी पड़ने पे भी नहीं छोड़ेगा, ये हीट होने पर भी ये नहीं छोड़ेगा। और तीसरी बात जो इसमें होती है, इसमें श्रिंकेज नहीं होती। जैसे कि आपने इसको जहाँ पर लगाएंगे सूखने के बाद बिल्कुल बिल्कुल सेम वैसे का वैसे ही रहेगा। ये नहीं होगा कि ये सूखने के बाद ये जो है वहाँ पर बिल्कुल ये गायब हो जाएगा या फिर ये उससे आकार में ये श्रिंकेज हो जाए, ऐसा इसमें कोई समस्याएं नहीं आती हैं। और दूसरी बात तो इसमें थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी भी रहती है, जैसे कि एक पार्ट्स को दूसरे पार्ट से बहुत ही अच्छी तरीके से ये जोड़ देता है, जिससे कि इसमें उसको क्रैकिंग, क्रैकिंग की समस्या नहीं आती है। उसमें थोड़ा सा इसमें फ्लेक्सिबिलिटी रहती है, जैसे कि 15 से हमारा 25% तक इसमें रहती है, जिससे कि हमारा 15 से 25%, जिससे कि ये हमारा टूटता नहीं है, ये थोड़ा सा हमारा इसमें फ्लेक्सिबिलिटी रहती है, जिसकी वजह से बहुत अच्छी तरीके से ये हमारा वर्क करता है। तो अब हम आते हैं नेक्स्ट की तरफ। ये अगला जो हमारा adhesive है वो हमारा है फ्लेक्सक्विक, जो कि हमारा बिल्कुल सेम फेविक्विक की तरह होता है, लेकिन इसकी जो थोड़ी सी हार्डनेस होती है, इसकी स्मेल होती है वो थोड़ी सी स्लो होती है, जिसको कि इस, इसको हम कहीं पर भी यूज कर सकते हैं। ये थोड़ा सा उससे इसमें फ्लेक्सिबिलिटी जो है इसमें ज़्यादा रहती है। तो यहाँ पर देखिए लिखा है specially made for flex bonding, जो हमारा फ्लेक्स बैनर पोस्टर होता है जिसको कि फ्रेम पर चिपकाने के लिए हम इसका वहाँ पर यूज कर सकते हैं। और यहाँ पर लिखा है आल्सो बॉन्ड्स, और उसके साथ इसको जो है प्लास्टिक हो गया, हमारा मेटल हो गया, रबर हो गया, वुड हो गया, लेदर हो गया, सिरेमिक, तो इसको जो हम वहाँ पर सारी जगह पर हम इसको यूज कर सकते हैं। तो ये जो है ये सबसे अच्छा फेविक्विक से अच्छा ये होता है, क्योंकि फेविक्विक जो होता है वो बहुत ही हार्ड होता है, लेकिन ये जो फ्लेक्सक्विक है इसमें थोड़ा सा फ्लेक्सिबिलिटी रहती है ट्वेंटी से थर्टी परसेंट तक।
इससे आप, आप जूते के सोल वगैरह भी चिपका सकते हैं, आप किसी सिक्के या पैसों को कहीं पर चिपका सकते हैं, प्लास्टिक को चिपका सकते हैं, वुड को, तो ये तुरंत का तुरंत चिपक जाता है। लेकिन ये बहुत ज़्यादा स्पेशली नहीं है, लेकिन आप इसको जो है इंस्टेंट के लिए तुरंत आप इसको यूज कर सक करके काम चला सकते हैं। तो ये मार्केट में आता है जो कि बहुत अच्छा होता है, लेकिन ये जूते वगैरह चिपकाने के लिए बहुत अच्छा वर्क करता है और ये फ्लेक्स बैनर वगैरह चिपकाने के लिए ये काम में आता है। आप कोई भी चीज़ें जैसे कि आप डीआईवाई कर सकते हैं या किसी चीज़ को आप बनाते हैं प्रोजेक्ट वगैरह में, उसमें यूज करने के लिए बहुत अच्छी तरीके से ये वर्क करता है। तो ये जो है यूनिवर्सल वर्क करता है और ये तो इसका ही एक वर्जन आता है जिसको कि हम बोलते हैं फेविक्विक, जो कि देखने में कुछ इस प्रकार का होता है। ये भी सेम बिल्कुल उसी तरीके से वर्क करता है, लेकिन इसमें हार्डनेस बहुत ज़्यादा होती है। इसकी स्मेल जो होती है वो अगर नाक में चली जाती है तो वो जो है आपको जो है नुकसान कर जाती है, जिससे कि आपकी आंखों में लगने लगते हैं और आंसू वगैरह निकलने लगते हैं। तो इसको जो है फेविक्विक को हम ऐसी जगह पे यूज कर, करते हैं जहां पर हमें उस चीज़ को दोबारा से हमको खोलना नहीं है, तो वहाँ पर आप इसको एक बार अप्लाई कर देंगे, ये पूरी तरीके से वो हार्ड हो जाएगा और वहाँ पर आप उसको दोबारा खो, खोल नहीं सकते। अगर आप दोबारा उसको खोलना चाहेंगे तो हमारा टूट जाता है। यानी कि इसको आप वन टाइम अगर आपको यूज करना है तो आप वहाँ पर जो है फेविक्विक को आप वहाँ पर यूज कर सकते हैं। अब हमारा जो नेक्स्ट आता है वो हमारा आता है एमसील फटाफट। तो जैसे कि हमारा नल का लीकेज हो गया, ज्वाइंट सील, तो जैसे कि हमारा नल का नल का हमारा टोटी है या फिर हमारा नल का कहीं पर हमारे जो पाइप का हमारा ज्वाइंट है जो कि हमारा मेटल का है या फिर प्लास्टिक का है, तो वहाँ पर हम इसमें भी हमारे दो होते हैं जो कि कंपाउंड, इन दोनों को मिलाने के बाद बहुत अच्छी तरीके से हमें मिक्स करके हमें उस जगह पर जो है चारों तरफ से लगा देना है। ऐसे लगाने के बाद इसमें खास बात है जितना ही ज़्यादा इसमें मॉइस्चराइजर आएगी उतना ही ज़्यादा ये हार्ड होता चला जाएगा और ये उनतीस डिग्री पर जो है ये पूरी तरह से ये हार्ड हो जाता है। तो इसको हम वहाँ पर लगाते हैं जहाँ पर हमारा पानी की लीकेज की समस्या हो या फिर हमारा, तो उस जगह पर हम इसको यूज कर सकते हैं। ये हमारा मेटल पर भी बहुत अच्छी तरीके से वर्क करता है, जिसको कि हम पाइप के जॉइंट की जगह जैसे कि हमारे और भी कई चीज़ें हो गई लोहे वगैरह के, इसका यूज अधिकतर वहाँ पर होता है जहाँ पर हम वेल्डिंग नहीं करा सकते हैं, जैसे कि हमारा गैस सिलेंडर हो गया, स्टोव की टंकी हो गई या फिर हमारी पेट्रोल टंकी हो गई। ऐसी जगह पर वेल्डिंग करने पर उसमें खतरा होता है, इसलिए जो है उसकी जगह पर हम वहाँ पर एमसील को लगा देते हैं, जिससे कि हमारा उसमें सीलेंट भी बंद हो जाता है। वो पूरी तरीके से जितनी ज़्यादा नमी पाता है ये हमारा एमसील फटाफट, उतनी ही ज़्यादा इसमें हार्डनेस आ जाती है। और इसको आप मेटल वगैरह के लीकेज वगैरह पर, ज्वाइंट वगैरह पर अगर आप इसको लगा देंगे तो वहाँ पर उसके जो पोर्स वगैरह रहेंगे, खाली स्थान रहेगा, उसको भरने के लिए ये बहुत अच्छी तरीके से ये वर्क करता है। अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट की तरफ।
अगला जो हमारा glue है उसको हम बोलते हैं इपोक्सी रेजिन glue. तो यहाँ पर देखिए इसमें हमारे दो चीज़ें रहती हैं, एक हमारा रेजिन होता है, एक हमारा हार्डनर होता है। इन दोनों पर लिखा है कि सुपर ग्लास कोटिंग, तो ये ग्लास कोटिंग के लिए यूज किया जाता है। जैसे कि हमारा मेज है और उस पर बहुत ज़्यादा स्क्रैचेज वगैरह आने के डर रहते हैं, तो उस ऐसी ज-, ऐसी कंडीशन में क्या करते हैं, इन दोनों को मिक्सअप करके हम उसके ऊपर जो है उसको डाल देते हैं और ये काफ़ी टाइम बाद ये हार्ड हो जाता है, जिसको कि हमको इसकी थोड़ा सा पॉलिश करने के बाद उसमें जो है एक नेचुरल ग्लास की क्वालिटी आ जाती है, जिसको कि हम कहीं पर भी अप्लाई कर सकते हैं या फिर कोई चीज़ हम डीआईवाई करते हैं जिसके बीच में हमारे पोर्स वगैरह हो जाते हैं, तो उसको जो है हम उसमें बंद करने के लिए इसको हम वहाँ पर दोनों को मिक्स करके वहाँ पर हम डाल सकते हैं। जो हम ये बिल्कुल पूरी तरीके से ट्रांसपेरेंट होता है। जैसे कि आपको मान लीजिए एक कोई डिजाइन करना है आपको एक ग्लास का, तो ऐसी जगह पर आप इसको जो है उसके फ्रेम में डाल करके बिल्कुल उसी के आकार में आप इसको जो है वहाँ पर आप सेट कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल ग्लास की तरह रहेगा। इसमें आप एलईडी बल्ब वगैरह के लिए आप इसको लैंप वगैरह या भी किसी डीआईवाई के लिए आप इसको वहाँ पर आप यूज कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल फुली तरीके से ट्रांसपेरेंट होता है और इसको जो है आप अपनी मनचाहे तरीके से आप इसको जो है कटिंग करके या फिर डाई के हिसाब से उसमें डाल करके आप इसको बिल्कुल फुल तरीके से आप उसमें सेट कर सकते हैं। आप चाहे तो ये ट्रांसपेरेंट जो हमारा glue है इससे आप कोई भी आप डिजाइन या फिर आप इससे कोई भी स्टेचू वगैरह कोई भी चीज़ें आप इसको डाई में डाल कर सक, कर से उसमें सेट करके आप इसको जो है अपने तरीके से मनचाहे तरीके से उसको आप बना सकते हैं। अगला जो हमारा glue है वो हमारा है टी सेवन थाउजेंड। तो ये जो है आपको मार्केट में मिलता है, जो कि इसको मोबाइल का फोल्डर स्क्रीन वगैरह चिपकाने के लिए ये यूज में आता है। ये ब्लैक तरीके का रहता है, जो कि बिल्कुल रबड़ की तरह सूखने के बाद बिल्कुल रबड़ की तरह हो जाता है और इसमें जो फ्लेक्सिबिलिटी होती है वो 15 से 17% तक होती है, 50 से 70% तक। और इसमें जो होता है ये हीट करने पर जो है ये आसानी से बाहर निकल आता है। तो मोबाइल का स्क्रीन वगैरह से इसलिए चिपकाया जाता है ताकि हमको जब इसको निकालने की ज़रूरत हो इस पर हम जो है थोड़ा सा हीट करके या फिर धूप में रख करके हम इसको जो है दोबारा से वापस से निकाल सकते हैं। तो इसमें जो है ये इसको इसलिए यूज़ कर सकते हैं ताकि वहाँ पर हम इसको दोबारा निकाल सकें और लगा सकें। तो उसके लिए जो है हमारे ब्लैक कलर को, तो इससे खास बात ये होती है ब्लैक का यूज़ क्यों किया जाता है, क्योंकि साइड में जो हमारे जैसे कि हमारे उसमें जो बैकलाइट वगैरह जो हमारे साइड से बाहर दिखते रहते हैं, तो ये ब्लैक डाल कलर लगाने से उसमें जो हमारी जो लाइट होती है वो, वो अंदर की लाइट जो है बाहर की तरफ नहीं आती है। तो ऐसी जगह पर लगाते हैं जहाँ पर जो कि हमारा कहीं से खुला हुआ है और उसमें हमारा जो है डिस्प्ले लाइट वगैरह बाहर से दिख रही है, तो ऐसी जगह में उसको हम वहाँ पर अप्लाई करते हैं। और ब्लैक का यूज हम जो है ब्लैक कलर की जगह पर यूज कर सकते हैं, तो इसीलिए जो है हम इसका वहाँ पर यूज कर सकते हैं।
तो ये है हमारा टी एट थाउजेंड glue, जो कि हमारे टी सेवन थाउजेंड से ये थोड़ा सा हार्ड होता है और इसमें जो है ये हमारा ट्रांसपेरेंट होता है, जिसको कि हम मोबाइल के स्क्रीन या फिर की कीपैड और बॉडी वगैरह को चिपकाने के लिए, उसके शीशे वगैरह को चिपकाने के लिए इसको हम यूज कर सकते हैं। और इसका यूज जो है हम छोटे-मोटे कई चीज़ों में जो है हम इसको यूज कर सकते हैं। इसमें फ्लेक्सिबिलिटी जो होती है वो थोड़ी सी कम होती है, लेकिन ये भी बहुत अच्छे तरीके से वर्क करता है। अगर आप इसको देखेंगे तो ये आप इसको glue गन से आप इसका कंपैरिजन कर सकते हैं, तो बिल्कुल सेम उसी प्रकार से ये भी रहता है देखने में। और काम इसका जो होता है ये बहुत अच्छा वर्क करता है। आप इसको कहीं पर भी आप इसको यूज कर सकते हैं, जबकि हमारा एक रबर बॉन्ड की तरह ये वर्क कर सकता है। तो यहाँ पर जो हमारा तीसरा glue है वो हमारा है बी सेवन थाउजेंड, जो कि यूनिवर्सल और मल्टीपर्पज़ glue है। इसको हम सभी जगह पर यूज कर सकते हैं, जैसे कि smartphone, tablet, electronic component, jewellery, toy, metal, glass, rubber, fibre, paper, ceramic, wood, cloth, textile, nylon, PVC, leather और भी जगह पर आप इसको यूज कर सकते हैं। ये हाई इलास्टिसिटी वाला है, जिसको कि आप सरफेस को ड्राई कर लीजिए, उसमें आप इसको लगा दीजिए तीन से पाँच मिनट के लिए। उसके बाद ये पूरी तरह से जो है सूखने में चौबीस से अड़तालीस घंटे तक लेगा और यह जो है पूरी तरीके से ये बिल्कुल ओके हो जाता है। तो ये जो है यूनिवर्सल glue है, जो कि जो कि आप क्वेश्चन करते हैं उसमें जो है ये आप उसमें जो कि हमारा कांच वगैरह चिपकाने के लिए छोटे-मोटे जो हमारे प्रोजेक्ट वगैरह में, तो उसके लिए आप वहाँ पर इसको आप यूज कर सकते हैं। तो जैसा कि मैं आपको एक पिक्चर में दिखा देता हूँ, ये देखने में बिल्कुल लिक्विड और ट्रांसपेरेंट होता है, जो कि बिल्कुल कुछ इस प्रकार का होता है देखने में। और इसको जो हम जिन जिन वस्तुओं में अप्लाई कर सकते हैं उसमें कुछ इस कैटेगरी के आते हैं, जैसे कि इसमें खिलौने वगैरह, और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि इसको जूते के सोल वगैरह भी आप इससे चिपका सकते हैं। इससे आप हेडफोन और यहाँ पर ये स्पीकर वगैरह से लेकर सारे आइटम आप इसमें चिपका सकते हैं। तो
तो ये है बॉन्ड फिक्स adhesive, जो कि रबर बेस्ड adhesive होता है, जिसको कि हम स्पीकर के पर्दे, डायफ्राम, स्पाइडर इनको चिपकाने के लिए तथा फ्लेक्सिबल जो हमारी चीज़ें जैसे कि स्पीकर का जाली हो गया, इन सब चीज़ों को चिपकाने के लिए हम इसका यूज कर सकते हैं। और इसको हम ऐसी चीज़ों में लगाते हैं जहाँ पर हमें फ्लेक्सिबिलिटी की ज़रूरत हो, जैसे कि हमारा फाइबर का कवर वगैरह हो गया और भी सारी चीज़ें में इसको लगा के हम वहाँ पर यूज कर सकते हैं जहाँ पर कि हमें फ्लेक्सिबिलिटी की ज़रूरत हो। तो ऐसे में क्या होता है कि ये रबड़ की तरह बिल्कुल काम करता है, तो वहाँ पर इसको हम अप्लाई करके इसका हम यूज कर सकते हैं और ये काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क करता है। और दूसरी खास बात यह है कि इसको निकालने के लिए इसमें हम थोड़ा सा थिनर या पेट्रोल का जैसे ही यूज करते हैं, यह बिल्कुल आसानी से वहाँ से यह निकल जाता है, जिससे कि हम उसमें उसको दोबारा से हम उसको फिर से वहाँ पर क्लीन करके लगा सकते हैं।
और इसको और ये है हमारा मैक्सो बॉन्ड adhesive जो कि आपको नॉर्मली कहीं भी मिल जाता है। इसको हम घड़ी, रेडियो, टीवी और भी कई चीज़ों में इसको हम यूज़ कर सकते हैं, जिसमें कि प्लास्टिक और प्लास्टिक से बनी हुई चीज़ों को उसमें चिपका सकते हैं, स्पीकर के स्पाइडर को लगा सकते हैं, स्पीकर के पर्दे को लगा सकते हैं और उसके साथ ही इसको जो है हम जूते के सोल हो गया, रेक्सीन हो गया, लेदर हो गया, उसमें भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो ये नॉर्मली कहीं मिल जाता है और बहुत अच्छी तरीके से ये वर्क करता है। और ये है हमारा फेवी बॉन्ड जो कि सिंथेटिक रबड़ glue होता है। इसको हम जो है रबड़ में, प्लास्टिक में और यहाँ पर रे जो हमारा रेक्सीन आता है, लेदर आता है, उसमें हम इसको जो है यूज कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क करता है, जो कि इसको स्पेशली जो है रबड़ के लिए यूज में इसको लाया जाता है, जो कि हमारी फ्लेक्सिबल चीज़ों में इसको हम लगाते हैं, जहाँ पर हमें जो है लचीलेपन की ज़रूरत होती है। और यहाँ पर हमारा आता है जेबी वेल्ड, जो कि हमारा सबसे अच्छा और यूनिक होता है। इसमें जो है हमारे दो epoxy रहते हैं, जिन दोनों को मिक्स करने के बाद हम मेटल पर, लकड़ी पर, प्लास्टिक पर या टाइल्स, पीवीसी या फिर फाइबर ग्लास पर हम इसको जो है बहुत अच्छी तरीके से हम इसको चिपका सकते हैं। इसकी खास बात ये होती है कि ये सूखने के बाद बिल्कुल वेल्ड जैसा हो जाता है। तो इसको हम लोहे पर पला, जैसे कि हमारे लोहे या लकड़ी या फिर प्लास्टिक की चीज़ें में क्रैकिंग समस्या हो या वो टूट के अलग हो गई हो, तो ऐसी जगह पर हम इन दोनों को मिला करके लगा देने के बाद ये सूखने पर बिल्कुल जो है ये वेल्ड के जैसा ये हो जाता है। तो इसको हम लोहे पर भी बहुत अच्छी तरीके से वर्क करता है, जहाँ पर आपको वेल्डिंग करने की सुविधा ना हो या फिर पाइप वगैरह फूटी हुई हो, जहाँ पर होल वगैरह छिद्र वगैरह हो उसमें, तो ऐसी जगह पर अगर आप इसको लगा देते हो बिल्कुल वेल्ड की तरह उसमें जो है ये जाम हो जाएगा, जो कि हमारा हीट रेजिस्टेंस रहेगा, हीट होने पर भी नहीं जाएगा और वाटर प्रूफ भी रहेगा। तो इन दोनों को मिलाने के बाद जो है इसको हम स्टील या लोहे पर हम इसको अप्लाई कर सकते हैं। और आगे जो हमारा आता है तो ये है हमारा फ्लेक्स टेप, जो कि हमारा वाटर प्रूफ होता है और इसको हम जो है कहीं पर भी यूज कर सकते हैं। तो जहाँ पर लीकेज की समस्या हो, जहाँ पर छिद्र हो या पाइप फटी हुई हो, कटी हुई कहीं पर चीज़ों पर जहाँ से हमारा पाइप पानी लीकेज हो रहा है, तो ऐसी जगह पर हमको इसको जो है कट करके वहाँ पर हम इसको अप्लाई कर देने पर वहाँ पर लीकेज की समस्या जो है पूरी तरीके से बंद हो जाती है। तो यहाँ पर इसको जो है हम उसमें लपेट देते हैं एक राउंड, तो ये जो है वहाँ पर पानी की लीकेज की समस्या पूरी तरीके से बंद हो जाती है। तो कहीं पर ये सील हो तो या फिर कहीं पर ये फटी हुई पाइप हो तो वहाँ पर हम इसको यूज कर सकते हैं। जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं, कहीं पर हमारा बोतल लीकेज है या बाल्टी लीकेज है या फिर हमारा पाइप लीकेज है, तो वहाँ पर हम इसको जो है उसके एरिए पर चारों तरफ थोड़ा सा बढ़ा करके लगा देने पर वहाँ पर ये पानी के बहने की समस्या जो है पूरी तरह से बंद हो जाती है।
और इसका यूज़ जो है हम कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं, चाहे बहते हुए पानी पर भी इसको हम डायरेक्ट लगा सकते हैं। जैसे कि हमारे पाइप में पानी बह रहा है तो वहाँ पर डायरेक्ट लगाने पर वो पानी हमारा जो है रुक जाता है। तो ये जो है बहुत ही हमारा अच्छा काम करता है। तो ये है एक रेसी बॉन्ड। इसको जो है हम यहाँ पर एक आरटीवी सिलिकॉन जेली के रूप में हम इसको देखते हैं। तो इसका उपयोग जो है हमारा बिल्कुल लीकेज की समस्या को बंद करने के लिए वहाँ पर हम इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि गाड़ी के इंजन में जहाँ की हमारा उसमें पैकिंग के समय में इसको यूज़ कर सकते हैं और हमारे टीवी में जो हमारा एच टी प्लग होता है उसमें कभी-कभी स्पार्किंग की समस्या होने पर इस रेसी बॉन्ड को उस हमारे पिक्चर ट्यूब के ऊपर कैप के ऊपर लगा देने से उसमें स्पार्किंग की समस्या बंद हो जाती है, जिसके जिससे कि कैप में लगाने पर कैप को चारों तरफ से ये बंद कर लेता है। तो इसको जो हम वहाँ पर भी अप्लाई कर सकते हैं और इंजन में जब हम पैकिंग डालते हैं तो पैकिंग में इसको हम यूज कर सकते हैं। उसमें क्या होता है कि इसमें जो लीकेज की समस्या होती है वो उसमें नहीं होती है। इसको लगाने पर ये सूख जाने पर ये बिल्कुल एक लेयर की तरह बन जाता है जो कि बिल्कुल हीट रेजिस्टेंस रहता है। हीट होने पर भी वो वहाँ से जो है वो अलग नहीं होता है। तो इसका यूज जो है वहाँ पर करते हो। इसको हम एक आरटीवी सॉल्यूशन भी कहते हैं। तो कैसा लगा ये वीडियो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को कंप्लीट करने की कोशिश किया है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक।